आज हम लोग कोई रेसिपी नहीं बनाएंगे, बल्कि मैं आज आप लोगों को मैं अपनी खुद की जो Daily Routine है उसके बारे में बताऊंगी कि कैसे मैं स्कूल भी जाती हूँ और घर पे भी अपना मैनेज करती हूँ। मतलब घर के जो भी काम हैं नॉर्मली सभी को रहता है तो वो मैनेज करती हूँ और उसके साथ साथ मैं यूट्यूब वीडियो भी बना कैसे बनाती हूँ तो इसके बारे में आज हम लोग जानेंगे। चलिए जानते हैं। नमस्ते, मेरा नाम laxmi majagahe है। चलिए जानते हैं मेरे Daily Routine के बारे में। तो मेरे Daily Routine का सबसे पहले तो मैं सब स्टार्टिंग से बताती हूँ। सुबह से, सुबह मैं पाँच बजे उठती हूँ। पाँच बजे उठने के बाद में मेरे खाना जो भी कितन जो भी खाना वाना बनाना रहता है तो वो खाना बनाती हूँ। खाना बनाते बनाते ही मैं जो वीडियो शूट रहता है वो कर लेती हूँ। कभी-कभी करती हूँ, रोज़ अगर पॉसिबल हो तो करती हूँ, नहीं तो नहीं करती, मैं शाम को करती हूँ। तो सुबह मैं वीडियोज़ जो है वो बना लेती हूँ। उसके बाद में अपना जो भी काम है वो करती हूँ। उसके बाद में मैं स्कूल जाती हूँ। स्कूल मैं बता दूँ कि मैं एक पेशे से टीचर भी हूँ, हिंदी टीचर। तो मैं स्कूल जाती हूँ। स्कूल आप देख सकते हैं मेरे स्कूल बस है, इससे मैं रोज़ स्कूल जाती हूँ। रोज़ सुबह आठ फिफ्टीन, एट फिफ्टीन को मेरे बस जो है वो आ जाती है, स्कूल बस। तो मैं इसमें स्कूल जाती हूँ। स्कूल जाने के बाद में आप तो देख ही रहे हैं कि हमारे जो दिन भर स्कूल का कैसा रहता है, तो ये स्कूल मैनेज करते हैं। उसके बाद में फोर थ्री थर्टी को मेरी छुट्टी होती है स्कूल से। उसके बाद में घर आते हैं। घर आते आते कभी करीब मुझे फोर हो जाते हैं, फोर। तो उसके बाद में घर में आने के बाद में आ, मेरे जो घर के काम हैं, ऑब्वियस है घर में आने के बाद में सभी लोगों के काम रहते हैं। तो घर में आने के बाद में मैं अपना घर का काम करती हूँ। सबसे पहले तो जो भी है झाड़ू बर्तन जो भी रह जाता है, मतलब जाते वक्त मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं कर सकती, तो आने के बाद में जो भी बचा कुचा रहता है तो वो मैं कर लेती हूँ। उसके बाद में क्या करते हैं, खाना बनाते हैं, क्योंकि शाम हो जाती है तो फिर खाना बनाती हूँ। खाना बनाते बनाते मैंने पहले ही बताई कि मैं कभी-कभी सुबह शूट करती हूँ या फिर शाम को करती हूँ। तो इस तरह से मैं एक तो शाम को बना लेती हूँ, नहीं तो पहले सुबह बना लेती हूँ। तो मेरे जो वीडियो शूटिंग का काम है वो रात को भी होता है, दिन को भी होता है। उसके बाद में मैं अपना घर का खाना बनाती हूँ, मतलब नॉर्मली शाम का डिनर तैयार करती हूँ। उसके बाद में डिनर तैयार करते करते ही आ, मेरे जो भी यूट्यूब चैनल का वर्क रहता है, जैसे एडिटिंग का वर्क वगैरह, तो वो मैं उस टाइम में कर लेती हूँ। खाना बनाते बनाते अगर मुझे टाइम मिला तो, नहीं तो फिर खाना बनाने के बाद मैं एडिटिंग का जो वर्क रहता है वो करती हूँ। तो एडिटिंग करती हूँ। सब एडिटिंग करने के बाद में आवाज़ रिकॉर्ड करती हूँ। आवाज़ रिकॉर्ड करने के बाद में फिर से एडिटिंग का पोर्शन आता है, क्योंकि दो बार एडिटिंग करनी पड़ती है। जितने भी वीडियोस रहते हैं तो वो दो बार वीडियो एडिटिंग करना पड़ता है। तो मैं दो बार करती हूँ, आवाज़ देने के बाद में और आवाज़ देने के पहले। तो इस तरह से हमारी जो वीडियो रिकॉर्डिंग का काम है वो भी इस तरह से मेरी होती है रात को ही। उसके बाद में अपलोडिंग मैं रोज़ डेली तो अपलोडिंग नहीं कर रही हूँ अभी फ़िलहाल, आप देख रहे होंगे क्योंकि मैं थोड़ा ज़्यादा बिज़ी थी।
इस इस समय, इसलिए मैं ज़्यादा नहीं कर पाई। बट मेरी Daily Routine का है तो मैं कम से कम दो दिन में एक वीडियोस अपलोड करती हूँ। तो वो दो दिन का जो काम है, मतलब कि एक दिन तो वीडियो शूट करना पड़ता है, फिर दूसरे दिन एडिटिंग उसी टाइम में, और फिर तीसरे दिन अपलोडिंग का रहता है। इस इस तरह से मुझे तीन दिन लग जाते हैं एक वीडियो अपलोड करने में, ये सब मैनेज <laughs> करते करते। तो तीन दिन के बाद में मेरी जो वीडियो है वो आती है और आप तो देखती हैं मेरे वीडियोस। तो इस तरह से मेरी जो Daily Routine है वो होता है। वीडियो एडिटिंग और अपलोडिंग के लिए उसके बाद में तो फिर मैं खाना खाने बैठ जाती हूँ। जो भी डाल एडिटिंग का पोर्शन ख़त्म होने के बाद में खाना खाते हैं, फिर खाना खाने के बाद में थोड़ा मोड़ा जो काम रहता है वो करते हैं। उसके बाद में फिर अपलोडिंग का रहता है तो अपलोडिंग मैं रात में कर लेती हूँ, कभी मुझे टाइम रहता है तो, नहीं तो फिर सुबह करती हूँ। तो इस तरह से फिर मेरे रात के कम से कम ग्यारह बजे तक जो ये सब वर्क है <laughs> घर को मैनेज करना, यूट्यूब और स्कूल मैनेज करने में मुझे रात को ग्यारह बज जाते हैं। उसके बाद में मैं ग्यारह बजे सो जाती हूँ। उसके बाद में फिर से डेली वही पाँच बजे उठो, रात को ग्यारह बजे सो। तो इस तरह से मेरी Daily Routine है और इस तरह से मैं वीडियोस को, स्कूल को और अपने घर को मैनेज करती हूँ। इन बीच में अगर मुझे कहीं जाना पड़ता है, मतलब घूमने वगैरह या फिर कहीं भी जाना पड़ता है, तो उस बीच में मैं वीडियो का जो काम है वो नहीं करती, क्योंकि आप देखते होंगे कि बीच बीच में मेरी वीडियो नहीं आती। तो इसी वजह से है कि मैं अगर कहीं बाहर गई तो फिर मैं वीडियो नहीं डाल सकती। तो इस तरह से मेरी Daily Routine है। मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।